हेलो फ्रेंड वेकम तुझनुका एगरी अगेडेमी आज का जो हमारा टैप्रिक है जीन इंट्रेक्शन पर रहा ठीक है जैसे कि मैंने पीछला लेक्षर जो जीन इंट्रेक्शन का इंट्रोडेक्शन बनाया था उस वीडियो को आपको देखना जरूरी है ताकि आपको यह समझ में आ सके ठीक है तो आज हम बात करेंगे जीन इंट्रेक्शन के जितने भी टाइप्स होते हैं उसके बारे में सौट में ब्रीफ में और काफी मेंमोरेबल हम इसको बनाएंगे कैसे इसको यार्थ कर सके ठीक है तो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक जीन इंट्रेक ड披ोकंटियों के बात करेंगे या डुब्लिकेट जीन एक्षन के बारे में जिसका रेशियो है 15 रेशियो वन कैसे आता है यह हम आपको थोड़ा explain करके बताएंगे और फिर बाकी आपको आगे बताते जाएंगे ठीक है तो duplicate gene reaction का जो statement है वो क्या कहता है वो कहता है कि जब dominant allele साथ हो या अलग-अलग हो ठीक है यहाँ बें मैं हिंदी यूज किया हो तो जब dominant allele साथ हो या अलग-अलग हो तो क्या करेगा एक ही लक्षण को produce करेगा मतलब dominant allele साथ भी होगा या फिर नई भी होगा तो भी हो क्या करेगा एक लक्षण को produce करेगा ठीक है उसी के साथ वो लक्षण क्या-क्या है जैसे कि क्या-क्या आ सकते है हमारे allele वो आ सकते AABB gametes जो बनेंगे या फिर A, A, B, B, Small वाला तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप के आपको एलिल्स दीख रहे हैं ठीक है चारों तरह के या फिर इससे ज़्यादा भी कुछ एलिल बन सकते है जो इस बॉक्स में दिखाएंगे चेकर बॉकड़ में ठीक है अब अपन देखते है कि कैसे A, A, B, B जो कैपिटल है और Small A, A, B, B को हमने क्या कर दिया क्रॉस करवा कर देखा ठीक है अब जब क्रॉस करवा है तो हमारा जो गैमिट है जो फाइनल गैमिट जो बूलते है F1 में वो क्या आया A, A and B, B ठीक है A, A और B, B बनाया तो गैमिट इस तरीके से बनाया जाते है A को आपने पहले ले लिया फिर आपने Small A को ले लिया फिर यहाँ पर Capital B फिर यहाँ पर Small B यहाँ पर भी सेम आप कर रहेगा अब हमने क्रॉस कराए A, A, B, B और A और Small B तो यह जो गैमिट है देख सकते हैं आप चारो तरह के जो गैमिट बने है वो यहाँ पर हमने alternate लिख दिया है ठीक है यह देख सकते हैं A, A, B, B और यह इसी तरह इसमें भी आपने चारो तरह से alternate लिख दिया ठीक है अब आपन इसको बनाएंगे जैसे कैसे बनाते इसको जो A, A, B, B है इसके साथ combine होता जाएगा ठीक है तो इसका एक rules होता है जो capital होता है उसको आपको क्या रखना है पहले रखना है ठीक है तो capital आपने रखते जिगाए हैं यहाँ पर देख सकते हैं एक तरह का एलील फिर एक तरह का तो इस शेकर box को आप बना लीजेगा ठीक है मैंने कैसे बनाना है इसको बता दिया हो एक line आपको describe कर देते हैं जैसे A, A, B, B है A, B, B है तो यहाँ पर capital A और capital B, B साथ में आएगा फिर यहाँ पर A और A यहाँ पर मिला उसके बाद यहाँ पर B और यह वाला B तो मैंने पहले बोला capital को पहले रखना ठीक है तो यह हमने complete कर दिया उसके बाद हमने पूरा complete इसको बनाने के बाद देखा कि हमको यह जो statement है इसमें क्या feedback रहे तो यहाँ पर इन्होंने बोला dominant allele जब साथ हो यह अलग-अलग हो यह dominant allele साथ है इसमें इसमें भी साथ है लेकिन यहाँ पर देख सकते है capital A और small A है तो यहाँ पर जो allele है वो क्या है अलग-अलग है बर फिर भी क्या है कि यह क्या करेगा एक तरह का characters हो करेगा मान के चलो यह example floating and non floating rise की बात करते है जिसमें हमको duplicate gene reaction का ratio मिलता है तो वो ratio कैसे मिलता है 15 जो 15-1 का ratio है वो कैसे मिलता है यहाँ पर हम सब देख सकते हैं जहाँ पर dominant allele साथ में नहीं भी है या है भी या तो उसके alternate दूसरे allele में वो dominant gene present है जैसे small B के साथ capital B है तब भी वो एक तरह का character produce करेगा तो यह complete इसको देखने के बाद हमको पता चला यह जो है लास्ट का जो रेसे स्यू हो जाएगा जो है मतलब क्या स्मॉल एए और स्मॉल बी यह स्रीफ एक सिंगल character produce करेगा और इसमें जो box है वो 16 होते हैं तो 16 में हमको एक क्या मिला हो मो जाएगा रेस है वो गवन कर रहे तो आया रेशियो आपका 15 अनुपात एक का ठीक है इसी के साथ हमारा duplicate gene action को आप समझ चुके है अब हम देखते हैं कि complementary gene action क्या होता है ठीक है तो complementary gene action में क्या होता है कि यहाँ पर सिर्फ dominant dominant जो gene होते है इसी checker box box से हम समझेंगे ठीक है यहाँ पर जो dominant ज करेगा produce करेगा जैसे 9 is to 7 का रेशियो आता है आप देख सकते है 9 is to 7 का ठीक है तब की complementary जो रहता है dominant gene जो होता है dominant को ही क्या करता है complementary effect देता है ठीक है मतलब किसी character को produce करने के लिए वो उसको complementary effect देता है जैसे कि अगर मैं cross इसी cross से समझूंगा तो इस cross में क्या देख सकते ह जब dominant dominate alleyal जो है साथ में होते है तो एक character produce होता है अगर dominant alleyal साथ में नहीं है तो character produce नहीं होगा वो दूसरे तरह का character produce होगा ठीक है तो इसका ratio 9 is to 7 कैसे निकलते देखते है यहाँ पर देख सकते हैं आप capital A और capital B साथ में है तो इसको हमने green जेंबोलदिया यहाँ पर भी capital A और capital B यहां पर साथ में, तो इसको भी हमने green दे दिया, तो जितने में capital A और capital B साथ में हैं, यहां देख सकते हैं, तो इसको हमने क्या दे दिया, यह black जो है, इसमें capital A लिल नहीं है, तो यह ध्यान रखना, जो black देखना, capital A, capital A, और small B, small B, देखो cross हुआ है, यह A और इसका cross हुआ है, तो यहां पर capital B है क्या हम नहीं है, तो capital B नहीं है, तो वो दूसरा character produced किया, ठीक है, तो इसी तरहीके से जितने भी green वाले हैं, उसमें capital A और capital B है, और जिसने ब्लैक वाले हैं, उसमें capital A और capital B नहीं है, ठीक है, तो इससे हमको समझ में आ जाता है कि, इसकी statement यह बैठता है, तो इसमें ratio जो आता है, वो 15 ratio, sorry, 9 is to 7 का ratio आपका, इसमें आता है कि इसमें complementary gene action में, ठीक है, तो complementary gene action आपने समझ लिया, अब देखते है अपन supplementary gene action, ठीक है, फ्रेंस, आज हमने duplicate gene action और complementary gene action को समझ लिया है, इसका ratio जो है, duplicate का 15 ratio 1 and complementary का 9 is to 7, ठीक है, तो यह दो ratio हमने समझ चुका है, by checker board के द्वारा, ठीक है, अब आपन देखेंगे कि जो supplementary gene action होता है, उसका ratio कि इतना आता है, क्योंकि GRF के exam में आपको ratio पूछा जाता है कि complementary है, supplementary है, duplicate का ratio क्या है, तो आपको ratio याद रखना है, जो supplementary है, उसका 9 is to 3 is to 4 होता है, और जो आपका masking gene action है, आप देख सकते masking gene action का आपका 12 ratio 3, ratio 1 आता है, ठीक है, उसके बाद जो inhibitory gene action है, उसका 13 ratio 3, ठीक है, 13 ratio 3, तो ये सारे ratio को आपको रटना है, अब बाकी checker boots आपके समझने के लिए था, तो दोस्तों उम्मीद आपको ये lecture पसंद आया होगा, अगर lecture पसंद आया तो आप इसे like करिए, और अपने दोस्तों तक share करिएगा, दोस्तों आपको अगर lecture समझ आया है, तो आप video को like करें, अगर आप channel में मेरे पहली बार आया है, तो channel को subscribe करें, bell icon को also click करें, ताकि आपको latest notification update मिलत रहा है, दोस्तों इस वीडियो में पढ़ा आगे सारे lecture, PDF, notes आपको दूपर अग्री.com में मिलेंगे, competitive group हो गया, ICRJRF, CAT के YouTube videos, articles, agriculture notes, PDF, PPT, handwriting notes and notification, आप हमें social media पर भी follow कर सकते हैं, जैसे हमारा link है, telegram के लिए Indian Agriculture Student Group and Facebook group में आपको ICRJRF Plants as Indian Agriculture, Instagram page पर आप हमें follow कर सकते हैं, दनुका agriculture के नाम से हमारा page है, कर भी नाम सेमेट! की करीच्व circum sistema congressantsन्याल fleंट यू जैसे हूए रहएचाना वी बद्त्राइभ झारता रहआएम को अएजगां, मैं मीन गाम की के वे इनुका है,